Welcome back, good evening दोस्तों। आज हम मध्य प्रदेश स्टैटिक जीके का छठवां लेक्चर देखेंगे। इससे पहले मैंने ऑलरेडी पांच लेक्चर बना दिया है और उनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। यदि आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में जाके आप उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए आज के इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं। और दोस्तों, यदि आप नए व्यूअर्स हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और ध्यान रहे घंटी का निशान जरूर दबाएं। यदि आप घंटी का निशान नहीं दबाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन टाइम पे नहीं मिल पाएगा, ठीक है, और कई बार तो नोटिफिकेशन ही नहीं मिल पाएगा आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों, लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें और हमें कमेंट्स करके बताएँ कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो आज का पहला प्रश्न है, मध्य प्रदेश खेलकूद एवं युवा कल्याण विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों कब की गई थी इसकी स्थापना? 1975 में इसकी स्थापना की गई थी। ऑप्शन सेकंड इसका रहेगा 1975 में। चलिए नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में महिला हॉकी एकेडमी की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों महिला हॉकी एकेडमी की स्थापना जो है मध्य प्रदेश में वर्ष 2006 में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न हम देखें यहाँ पर, ऋषिकेश कनितकर किस खेल से किस खेल के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं? तो दोस्तों जो है ऋषिकेश कनितकर जो हैं वह क्रिकेट के प्रसिद्ध खिलाड़ी रहे हैं मध्य प्रदेश के, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। और दोस्तों आपकी एक और समस्या है, बहुत सारे लोगों की, मैं दुविधा की स्थिति में हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट्स करते हैं कि सर आपकी स्पीड जो है पढ़ाने की बहुत कम है, ठीक है, तो आप इसको बढ़ाइए। और बहुत सारे लोग कमेंट्स करते हैं सर आपकी जो स्पीड है इसको स्लो करिए। तो मैंने आज जो मार्ग अपनाया है वह मध्यम मार्ग अपनाया है, ठीक है, तो आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए वैसे तो, वैसे मध्यम मार्ग, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़्यादा कमेंट जिस चीज़ के आएंगे कि मेरे को स्पीड से पढ़ाना चाहिए या फिर बहुत स्लो, जिस तरह से आज पढ़ा रहा हूँ इस तरह से पढ़ाना चाहिए, ठीक है, तो मुझे कमेंट्स करके बताइए आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पर, मध्य प्रदेश में क्रिकेट के पहले क्लब पारसी क्रिकेट क्लब की स्थापना 1890 में की गई थी। तो इसका जो हेडक्वार्टर है वह कहाँ पर है? उसका हेडक्वार्टर जो है वह है इंदौर में, ठीक है, इंदौर में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पर मध्य प्रदेश में महिला हॉकी एकेडमी कहाँ पर स्थापित है? तो दोस्तों जो मध्य प्रदेश में महिला हॉकी एकेडमी है वह ग्वालियर में स्थापित है। चलिए आगे चलते हैं हम यहाँ पर अगला प्रश्न देखें, मध्य प्रदेश में रणजी ट्रॉफी प्रतियोगिता का कब से आरंभ किया गया था? तो यहाँ पर ध्यान देना आप, तो रणजी ट्रॉफी जो प्रतियोगिता मध्य प्रदेश में शुरुआत हुई थी वह हुई थी 1934 में, ठीक है, 1934 में इसकी शुरुआत हुई थी। चलिए आगे बढ़े हम, नेक्स्ट प्रश्न देखें, मध्य प्रदेश में खेल महोत्सव का आयोजन कब प्रारंभ किया गया था? तो दोस्तों सबसे पहली बार मध्य प्रदेश में खेल महोत्सव कब प्रारंभ किया गया था? 1975 में, जब युवा कल्याण विभाग की स्थापना की गई थी, ठीक है, उसी टाइम में यहाँ पर मध्य प्रदेश में खेल महोत्सव का आयोजन भी प्रारंभ किया गया था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देखें यहाँ पर, निम्नलिखित में से कहाँ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का निर्माण किया गया है? तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का निर्माण कहाँ किया जा रहा है दोस्तों? यह किया जा रहा है भोपाल में, मध्य प्रदेश की राजधानी, ठीक है। चलिए आगे देखें हम, विक्रम पुरस्कार अलंकरण की शुरुआत मध्य प्रदेश में कब हुई थी? दोस्तों कई बार इसमें विक्रम पुरस्कार में कई बार इसमें सन पूछता है, कई बार इसमें डेट सहित सन पूछता है, तो मैंने इसको दोनों कंबाइन कर दिया। तो कब की गई दोस्तों विक्रम पुरस्कार की स्थापना?
मध्य प्रदेश में 15 मई 1990 को इसकी स्थापना की गई थी। चलिए नेक्स्ट हम देखें यहाँ पर कर्नल सी के नायडू के नेतृत्व में होलकर क्रिकेट एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? तो सी के नायडू की जो नेतृत्व में होलकर स्टेडियम जो इंदौर में है उसकी स्थापना किसने की थी? महाराजा यशवंत राव ने, ठीक है, होलकर परिवार के महाराजा रहे हैं, उन्होंने इसकी स्थापना की थी। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश में बैडमिंटन एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? तो हम यहाँ पर देखें तो दोस्तों मध्य प्रदेश में जो है बैडमिंटन एसोसिएशन की स्थापना 19 अक्टूबर 1946 को, आपको डेट सही याद रखना क्योंकि आजकल के vyapam और Mppsc में भी स्पोर्ट्स से संबंधित क्वेश्चन बहुत अधिक पूछे जाते हैं, ठीक है, जीके में पूछे जाते हैं और करेन्ट अफ़ेयर्स में पूछे जाते हैं। और इसमें आजकल जो है थोड़ा टफ करने के लिए वह इसमें डेट भी पूछता है, ठीक है। तो किस डेट को इसकी स्थापना की गई थी? 19 अक्टूबर 1946 को। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश में टेबल टेनिस एसोसिएशन की स्थापना कहाँ हुई? ठीक है, तो कहाँ पर है टेबल टेनिस एसोसिएशन का जो हेडक्वार्टर वो कहाँ है? जबलपुर में है और इसकी स्थापना जो हुई थी 1957 में इसकी स्थापना की गई थी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देखें यहाँ पर, भारत सरकार ने खेल प्राधिकरण की स्थापना किस वर्ष की थी? तो भारत सरकार ने कब की थी दोस्तों खेल प्राधिकरण की स्थापना? 19 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है, तो जनवरी उन्नीस सौ चौरासी में खेल प्राधिकरण की स्थापना की गई थी भारत में। चलिए नेक्स्ट है, हम यहाँ पर देखें जर्मन ट्रैक सुविधा से युक्त तात्या टोपे स्टेडियम निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो दोस्तों तात्या टोपे स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? हम देखें इसमें जर्मन ट्रैक सुविधा से युक्त है, यह है भोपाल में, फोर्थ ऑप्शन इसका रहेगा। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश सरकार ने प्रदेश के किस स्थान पर खेल गांव स्थापित करने की घोषणा की है? तो इसका आंसर फर्स्ट रहेगा, सतगढ़ी जो है वहां पर खेल गांव स्थापित किया जा रहा है मध्य प्रदेश सरकार द्वारा। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के भोपाल में सेलिंग स्कूल खोलने में निम्न में से किसका सहयोग रहा था? ठीक है, यहाँ पर सेलिंग की बात आ रही है तो सीधी सी बात इसमें नौसेना, भारतीय नौसेना का इसमें सहयोग रहा है। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश में होलकर क्रिकेट एसोसिएशन की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों इसकी स्थापना जो की गई थी 1941, 1941 में इंदौर में की गई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखें यहाँ पर मध्य प्रदेश सरकार ने प्रथम खेल नीति कब घोषित की थी? तो मध्य प्रदेश सरकार ने कब की थी दोस्तों प्रथम खेल नीति? 1989 में, उन्नीस सौ नवासी में इसकी स्थापना, मतलब पहली खेल नीति घोषित की गई थी। और जो सबसे नवीनतम खेल नीति है वह की गई है 2005 में। इन दोनों डेट को आप याद रखना, पहली 1989 और नवीनतम जो है 2005 में इसकी घोषणा की गई है। नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पर जबलपुर में किन संस्थाओं का मुख्यालय है। तो यहाँ पर हम देखें पहला ऑप्शन है मध्य प्रदेश टेबल टेनिस एसोसिएशन, इसका भी मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश बैडमिंटन एसोसिएशन के का मुख्यालय कहाँ है? यह भी जबलपुर में है, ठीक है। और मध्य प्रदेश हॉकी एसोसिएशन के जो हेडक्वार्टर वह कहाँ है? यह जबलपुर में। मतलब उपरोक्त में से सभी जो आंसर हैं इसके वह सही रहेंगे। तीनों संस्थाएं जो है मध्य प्रदेश के जबलपुर में स्थापित हैं। नेक्स्ट हम देखें टू हेल विथ हॉकी किसकी पुस्तक है? बहुत इंपॉर्टेंट बुक है टू हेल विथ हॉकी, जो किसकी पुस्तक है? असलम शेर खान की। यह मध्य प्रदेश के बहुत अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी रहे हैं हॉकी के, और इन्होंने बैतूल के सांसद भी रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना ही। मैं इसका एक और लेक्चर बनाऊंगा खेल से संबंधित जो है, क्योंकि इसमें अभी मैंने डेट से संबंधित और कुछ फैक्ट शामिल किए हैं, लेकिन इसमें जो खिलाड़ियों के नाम जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, कौन सा खिलाड़ी कैसे संबंधित था, और भी जो अदर इन्फॉर्मेशन इसमें बहुत सारी छूटी हुई है अभी, उसके लिए मैं सेकेंड लेक्चर बनाऊँगा, तो आप उसका वेट करिए, वो लेक्चर आपको एक या दो दिन में मिल जाएगा दोस्तों। तो धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। लाइक करना ना भूलें।